दोस्तों, आज बाजार में हमने तूफानी तेजी देखी है। अब आप देख सकते हो कि ये जो इतनी बड़ी तेजी है, इसके पीछे बहुत सारे रीजन है। कम से कम पाँच छः बड़े रीजन है जिन्होंने यहाँ पे तूफानी तेजी का माहौल बनाया। अब क्या यहाँ से एक बड़ी तेजी की संभावना और बन रही है? वैसे पिछले दिनों काफ़ी मायूसी भरा वातावरण था, लेकिन अब उसमें सिग्नल है जो काफ़ी पॉजिटिव दिखाई दे रहे। तो आज जिस तरह से बाजार तेजी से दौड़ा, उसमें किसका योगदान है और आगे की क्या रणनीति है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं इस समय बाजार को लेकर, वो भी समझने की कोशिश करेंगे और कौन से सेक्टर में इन्वेस्टमेंट का मौका बनता है। यहाँ पे एनएसई और बीएसई को लेकर भी एक बड़ा यहाँ पे फैसला है जो इसमें दिखाई दे रहा है, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार को देखें तो बीएसई सेंसेक्स ने आज ज़बरदस्त तेज़ी बताई, 75,418 के स्तर पे पहुंचा, ग्यारह सौ छियानवे पॉइंट की तेज़ी यानी 1200 पॉइंट की तेज़ी बताई है, 1.61% दौड़ा बीएसई सेंसेक्स। अब यहाँ पे अगर हम बात कर लें निफ्टी 50 की, तो आज 22,967 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, बिल्कुल एक फ्रेश हाई आज बनी है और 1.64% की ज़बरदस्त तेज़ी थी निफ्टी 50 में। तो आज जो तेज़ी बनी है बाजार की वो निफ्टी 50 में सबसे बड़ी है, ये आप क्लियरली समझ सकते हो, क्योंकि निफ्टी नेक्स्ट 50 में मात्र 0.72% की तेज़ी है और निफ्टी 100 में 1.47% की तेज़ी है। तो ऊपर के जो बड़े इंडेक्स है उसमें तेज़ी अच्छी रही है। मिड कैप की बात करूँ उतनी बड़ी तेज़ी नहीं थी। अब यहाँ पे निफ्टी मिड कैप 50 की बात करूँ पॉइंट फोर जीरो परसेंट की ही तेज़ी थी और निफ्टी मिड कैप 100 में पॉइंट फोर एट परसेंट की तेज़ी थी, यानी वो आधा परसेंट से भी कम थी। तो निफ्टी के बड़े इंडेक्स में जो तेज़ी है वन परसेंट से ऊपर की है, लेकिन निफ्टी मिड कैप में आधा परसेंट से भी नीचे की तेज़ी है। तो मिड कैप आज इतना कोई खास प्रदर्शन नहीं किया जितना निफ्टी के बड़े इंडेक्स ने किया। लार्ज कैप में आज काफ़ी अच्छा प्रदर्शन हुआ है, तेज़ी शानदार बनी है। इंडिया वी एक्स आज पॉइंट फोर जीरो माइनस था। अब यहाँ पे अगर हम स्मॉल कैप की बात करें वहाँ पे तेज़ी बहुत ही कम थी। तो निफ्टी स्मॉल कैप 50 में मात्र पॉइंट वन थ्री परसेंट की तेज़ी थी और निफ्टी स्मॉल कैप 250 में पॉइंट टू फोर परसेंट की तेज़ी थी। तो मिड कैप के मुकाबले भी आधी तेज़ी थी स्मॉल कैप में। तो ये क्लियरली समझ सकते हो कि आज जो पूरी तेज़ी बनी उसमें जो सबसे बड़ा योगदान लार्ज कैप का है और लार्ज कैप ही दौड़े है। बड़े इंडेक्स में तेज़ी बनी है, बड़े शेयरों ने आज तूफानी तेज़ी बताई है। स्मॉल कैप में तेज़ी जरूर थी लेकिन उतनी बड़ी नहीं थी। अब सेक्टरल इंडेक्स की बात कर ले तो आज जो सबसे बड़ी हमें तेज़ी देखने को मिली तो वो निफ्टी ऑटो में थी, 2.25% की बम्पर तेज़ी देखने को मिली। और उसके बाद अगर किसी विनर था तो वो था निफ्टी बैंक, जिसमें 2.06% की तेज़ी थी और निफ्टी प्राइवेट बैंक भी 2% दौड़ा। तो आज बैंकिंग शेयरों में और निफ्टी ऑटो ने पूरे बाजार का माहौल बदल दिया। और उसके बाद अगर हम तेज़ी देखें तो आपको यहाँ पे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में दिखाई देगी 1.90% की काफ़ी शानदार तेज़ी। और यहाँ पे अगर हम देखें तो निफ्टी आईटी में भी 1.28% की अच्छी खासी तेज़ी थी।
यहाँ पे निफ्टी रियल्टी में भी 1.13 परसेंट की तेज़ी थी। तो आज दो सेक्टर थे जो रेड में थे, एक था निफ्टी फार्मा जिसमें 0.52 परसेंट की गिरावट हुई और दूसरा है निफ्टी हेल्थ केयर जिसमें 0.79 परसेंट की गिरावट हुई। तो आज फार्मा सेक्टर ने कोई खास प्रदर्शन नहीं किया, ये निगेटिव रहे, बाकी ओवरऑल सभी जगह पे अच्छा प्रदर्शन किया। जो सबसे कम जहाँ पे तेज़ी बनी है तो वो अगर आप देखें तो निफ्टी एफएमसीजी है जहाँ पे 0.26 परसेंट की तेज़ी थी। बाकी ओवरऑल देखें तो सब में तेज़ी अच्छी है। जो विनर है वो बैंकिंग सेक्टर ऑटो सेक्टर है। अब यहाँ पे देख सकते हो एक ही दिन में निवेशकों को 4.15 लाख करोड़ की ज़बरदस्त पंप पर उनकी संपत्ति में बढ़ोतरी देखने को मिली है और एक नया रिकॉर्ड बनाया बाजार ने। तो आज गुरुवार को सेंसेक्स ने और निफ्टी ने नया इतिहास रच दिया है ज़बरदस्त तेज़ी के साथ। देख सकते हो कि यहाँ पे जो निफ्टी का जो रिकॉर्ड बना है वो आप देख सकते हो कि twenty two thousand nine hundred ninety three point six zero का है और बिल्कुल अब ये तेईस हज़ार का स्तर तोड़ने को तैयार हो चुका है। काफ़ी ज़बरदस्त और ज़बरदस्त वृद्धि। अब निफ्टी थर्टी के इंडेक्स की बात करें, यहाँ पे इस इंडेक्स के अंदर सिर्फ तीन शेयरों में गिरावट थी और वो है एनटीपीसी, पावर ग्रिड और यहाँ पे सन फार्मा। तो ये पावर सेक्टर के शेयर और ये फार्मा का तीन शेयर निगेटिव थे, बाकी सब में शानदार तेज़ी देखने और सभी ग्रीन में क्लोजिंग दी है। अब आज जो तेज़ी बनी इसमें जो सबसे बड़ा योगदान है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2.11 लाख करोड़ का भारी भरकम डिविडेंड सरकार को देने का ऐलान कर दिया है और एक्सपर्ट का कहना है कि इस डिविडेंड से सरकार को राजकीय घाटे में यानी जो फिस्कल डेफिसिट है उसको नियंत्रण करने में बड़ी मदद मिलेगी। एक्सिस सिक्योरिटीज़ के टेक्निकल और derivatives research head Rajesh Palviya ने कहा है कि आरबीआई ने सरकार के अनुमान से जो एक लाख करोड़ के आसपास उनका अनुमान था उससे ज़बरदस्त डिविडेंड दिया है और बाजार के लिए भी यह एक सुखद आश्चर्य है क्योंकि उसे भी डिविडेंड की राशि एक लाख करोड़ से ऊपर जाने का अनुमान था, लेकिन ये दो लाख करोड़ से पार कर गई है। और जिस तरह से आरबीआई ने एक भारी भरकम डिविडेंड सरकार को दिया है जिससे सरकार इस पैसे का इस्तेमाल कर पाएगी और बाजार पे भरोसा मजबूत हुआ है। तो बैंकिंग सेक्टर भी मजबूत हुआ है और देख सकते हो कि बाजार भी मजबूत हुआ है और सरकार ने जो कोशिश की थी वो अब नतीजे दिखने लगे और इसने पूरा माहौल बदल दिया। तो कहाँ तो एक समय देख सकते हो कि सारी की सारी सरकारी बैंकें घाटे में चलती थी, अब वो डिविडेंड देने लगी और वो भी बहुत भारी डिविडेंड। अब यहाँ पे स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट के रिसर्च हेड संतोष मीणा का कहना है कि इससे राजकीय घाटे के साथ बॉन्ड यील्ड पर भी असर पड़ेगा और बाजार के लिए ये पॉजिटिव खबर है। दूसरा जो सबसे बड़ा रीजन बना कि निवेशकों के बीच में लोकसभा चुनाव को लेकर थोड़ी घबराहट थी वो कम हुई है। उन्हें बीजेपी सरकार की स्पष्ट जीत की उम्मीद है। पालवीय ने कहा है कि चुनाव के नतीजों को लेकर घबराहट थी, लेकिन पिछले पांच चरणों में मतदान को देखते हुए अब नतीजों के 2019 के चुनावों के मुताबिक रहने की उम्मीद लगाई जा रही है। मतदान प्रतिशत में कमी से शुरुआत में चिंता बनी हुई थी, वो अभी हालिया आंकड़ों से दूर हुई है, जिससे मौजूदा सरकार के सत्ता में वापस आने की उम्मीदें बढ़ने लगी है। मार्केट एक्सपर्ट का कहना है कि जो पॉलिसी पहले लाई गई वो फिर से आगे बनी रहेगी, उसी पॉलिसी के हिसाब से आगे काम चलेगा, इससे बाजार को राहत मिली है। जियोजित फाइनेंशियल सर्विस के chief investment officer V K Vijay Kumar का कहना है कि निफ्टी का नया रिकॉर्ड बनना ये बताता है कि बाजार को चुनाव के बाद राजनीतिक स्थिरता बने रहने में उम्मीद दिखाई दे रही है। मौजूदा रैली भी अच्छी है क्योंकि इससे अगुवाई में कुछ वाजिब वैल्यूशन भी देखने को मिला लार्ज कैप के अंदर। तो कुल मिला के अब इलेक्शन के पहले जो एक माहौल बना था उसमें डर लोगों का कम हुआ है, फिर से रिपीट सरकार हो सकती है। इसने एक पूरा माहौल बदला और तेज़ी की संभावना बनने लगी। तीसरी रीजन ये है कि जो क्वार्टर फोर के नतीजे जारी हो रहे पिछले दिनों, उसमें जो नतीजे अनुमान के मुताबिक निकल के आ रहे, जिससे भी एक पॉजिटिव असर बाजार को देखने को मिल रहा है। इसके अलावा मिड कैप और स्मॉल कैप लगातार नए शिखर छू रहे। फाइव ऐसा के रिसर्च एनालिस्ट रुचित जैन ने कहा कि इससे पता चलता है कि ब्रॉडर मार्केट में मौजूदा तेज़ी मजबूती से आगे बढ़ने को तैयार है। हालाँकि उन्होंने कहा कि कुछ शेयरों में वैल्यूएशन ऊँचा हो गया है और उनमें आपको खास ध्यान रखना है। संतोष मीणा को उम्मीद है कि मिड कैप और स्मॉल कैप का प्रदर्शन यहाँ से थोड़ा कमज़ोर हो सकता है। पांचवा रीजन है कि एफआई फिर से बाजार में लौट के आ सकते हैं। संतोष मीणा का कहना है कि एफआई अब बाजार में खरीदारी का रुख करेंगे क्योंकि बाजार के जो पिक्चर भी क्लियर दिखने लगी है। आने वाले समय इलेक्शन का जो दौर है अंतिम समय में आ चुका है, ऐसे में फिर से उनका निवेश शुरू होगा, ऐसे में पॉजिटिव माहौल बनता हुआ दिखाई देगा। एक जो और बड़ा रीजन है कि जो हमारी जो घरेलू अर्थव्यवस्था है लगातार मजबूत बनी हुई है। गुरुवार को जारी H S B C P M I की रिपोर्ट में बताया गया कि मई में भारत के निर्यात में रिकॉर्ड वृद्धि हुई है और इसके कारण रोजगार में भी 18 वर्ष में सबसे अधिक तेजी देखने को मिली है, जिससे बाजार को एक बड़ा सहारा मिला है। तो आर्थिक मोर्चे पे भी इंडिया ने मैदान मारा है। दूसरी तरफ देखें तो हमारे जो बड़े घरेलू निवेशक हैं डीआई, वो बाजार में ज़बरदस्त खरीदारी कर रहे हैं और पिछले कई समय से एफआई बिकवाली कर रहे हैं, लेकिन उनके सामने डीआई जम के खरीदारी करे। और आंकड़ों से पता चलता है कि डीआई ने 22 मई तक करीब कैश में 38,331 करोड़ के शेयर खरीदे। दूसरी यार एफआई ने अब तक 38,186 करोड़ के शेयर बेचे। तो डीआई का बाजार को पूरा सपोर्ट मिल रहा है, जिससे बाजार तेजी से दौड़ रहा है। और मार्केट की तेजी को लेकर अब देखो कि फिजडम रिसर्च हेड के नीरव करेकरा का कहना है कि चुनावी नतीजों की संभावना पर मार्केट में तेजी देखने को मिल रही है। हालाँकि नीरव का मानना है कि सिर्फ चुनावी वजह नहीं है, टेक्निकल और एल्गोरिदम पैरामीटर्स भी ताबड़तोड़ खरीदारी की वजह हो सकती है। उनका कहना है कि ऐसे समय एफआई से जुड़े आंकड़ों पर नज़र आपको बनाए रखनी चाहिए और आने वाले समय विदेशी निवेशक फिर से बाजार में लौट के आए तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। यानी कुल मिला के बाजार के लिए सिग्नल काफ़ी पॉजिटिव हो चुके हैं। इसके अलावा देखो तो हैवी वेट में आज रिलायंस इंडस्ट्रीज और एचडीएफसी ने बाजार को पूरा सपोर्ट दिया है, ज़बरदस्त तेजी का वातावरण बनाया। और जो ब्रेंट क्रूड जो उसकी प्राइस आ गई यूएस डॉलर में 82 बैरल डेट के नीचे आ गई है, ये इंडिया के लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है। तो क्रूड ऑयल की प्राइस नीचे आना भी शुभ संकेत है। तो इन सब वजहों की वजह से भी देखें तो बाजार पे सेंटीमेंट सुधरते हुए दिखाई देगा और मानसून भी इस बार नॉर्मल रहने की संभावना है, मानसून का साथ मिलेगा, एशिया बाजार ने भी साथ दिया, ये सारे रीजन मिलकर बाजार में तेज़ी बनी है। और अब आप देख सकते हो अच्छे क्वालिटी स्टॉक में निवेश का ये सही मौका बन रहा है। एक जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, बीएसई और एनएसई गिफ्ट सिटी में यहाँ पे इनके अंदर जो मर्जर होने वाला था उस मर्जर की जो प्रक्रिया को रोक दिया गया है। फिलहाल दोनों इस प्रस्ताव से बाहर निकल चुके हैं।
तो गिफ्ट सिटी में एक्सचेंज जो एन जो एनएससी और जिसमें एनएससी आईएक्स और बीएसई इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज यानी इंडिया आईनेक्स का मर्जर नहीं होगा। दोनों ने विलय के प्रस्ताव से बीएसई पीछे हट गई है। अब बीएसई ने इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर यानी आईएफसी में अकेले ही आगे बढ़ने का फैसला किया और ये जानकारी मनी कंट्रोल के माध्यम से मिल रही है कि फ़िलहाल दोनों का मर्जर नहीं होगा। और एनएससी को बुधवार को 22 मई को इसका ईमेल भेजा गया है और मेल में बीएसई ने इस विलय के खिलाफ अपने फैसला दे दिया है, यानी बीएसई नहीं चाहता कि वो एनएससी के साथ मर्जर करे। तो सरकार चाहती थी कि एनएससी और बीएसई दोनों का मर्जर हो जाए गिफ्ट सिटी में, लेकिन अब बीएसई अकेले ही आगे बढ़ना चाहता है। तो यहाँ पे देखो कि जनवरी तक ये पूरा मर्जर होना था इंडिया आईनेक्स और एनएससी आईएक्स का, लेकिन अब आप देख सकते हो कि ये जो मर्जर की प्रक्रिया है रुक चुकी है। तो कुल मिला के बीएसई अपने हिसाब से आगे बढ़ना चाहती है। अब सबसे जो बड़ी बात है कि बाजार में इस समय क्वालिटी स्टॉक में निवेश का ये सही मौका है, खरीदारी करनी चाहिए। आने वाले समय इलेक्शन का जो रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसके बाद में एक अच्छी तेजी की संभावना बन सकती है बाजार में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.